Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. आज मैं बनाऊँगी खीर, लेकिन मैं बनाने जा रही हूँ साबूदाने की खीर। तो मैंने यहाँ पे छोटा वाला साबूदाना ले लिया है। आप चाहे तो बड़ा भी ले सकते हैं, लेकिन उसको भिगा के रखना पड़ेगा एक से दो घंटे के लिए। तो यहाँ छोटा वाला लिया है मैंने, आधी छोटी कटोरी, ज़्यादा नहीं लेना है, ये काफ़ी सारा हो जाता है और काफ़ी मतलब रबड़ी टाइप बन जाएगा अगर ज़्यादा आप लेंगे तो। मैंने यहाँ पे कढ़ाई ले लिया, उसमें डाला आधा छोटा चम्मच घी, देसी घी है ये, और उसमें मैंने डाल दिया है भीगा हुआ मतलब धुला हुआ Sabutdana बारीक वाला, और इसको चला लेंगे कुछ एक मिनट तक। हाई फ्लेम नहीं करनी आपको, लो फ्लेम पे चलाना है। ये बस इसलिए डाला है ताकि ना Sabutdana आपस में चिपके नहीं जब उबले तो। और इसमें एक गिलास दूध मैं डाल दूँगी यहाँ पे, लेकिन ये उबला हुआ दूध है, आपको कच्चा दूध यूज़ नहीं करना है। कच्चा दूध आप डालेंगे तो ये फट भी सकता है, हो सकता है फट जाए, इसीलिए फॉर सेफ साइड आपको उबाल के रख लेना है दूध, या फिर उबला हुआ जो हम फ्रिज में रखते हैं वो यूज़ कर सकते हैं। तो बॉईल आ गया है यहाँ पे। तो बॉईल आने के बाद ना इसको आपको छोड़ना नहीं है, बीच बीच में इस तरीके से चलाते रहना है थर्टी फोर्टी सेकेंड के गैप में। ज़्यादा देर के लिए आप छोड़ोगे ना तो Sabutdana ना नीचे में मतलब इकट्ठा होके चिपक जाएगा, तो आप इसको चलाते रहें। बहुत ही ईजी है इसको बनाना, बहुत ही सिंपल तरीके से बन जाती है, ज़्यादा तामझाम नहीं है। और ये थोड़ा गाढ़ा हो गया तो इसमें मैं आधा ग्लास के बराबर और दूध ऐड कर लूँगी। तो आप ये देख सकते हो कि आपको कितना गाढ़ा चाहिए, उस हिसाब से आप बना लो। दो चम्मच मैंने यहाँ पे चीनी ऐड कर दी है स्टेज पे, और साथ ही साथ मैं यहाँ पे ना इलायची पाउडर भी ऐड कर दूँगी, आधा चम्मच के बराबर, छोटा सा आधा चम्मच है, तो आप कम ज़्यादा कर सकते हो इलायची पाउडर भी। और साथ में ही मैं बना लूँगी कैरमल। आप चाहे तो सिंपल खीर भी बना सकते हैं, कैरमल बनाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन घर में सभी कैरमल वाली खाते हैं तो मैं यहाँ पे सोच रही थी कैरमल बना ही लेती हूँ। तो दो चम्मच यहाँ पे चीनी डाली है, उसको लो फ्लेम पे चलाते रहे, और फिर जब ये लाल इस तरीके का कलर आ गया ना, ब्राउन टाइप, तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है पानी, और आप देख सकते हो कंसिस्टेंसी कैसी हो गई है। बस ये हो गया, दो से तीन मिनट लगते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता कैरमल बनाने में। तो इसमें ऐड कर देंगे। और यहाँ पे खीर भी पक चुकी है। इसको ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, नहीं तो साबूदाने की खीर है ना चिपक ही जाती है काफ़ी ज़्यादा, तो आप इसको ज़्यादा गाढ़ा मत बनाना, ऐसे थोड़ा सा मतलब रनिंग रखना कंसिस्टेंसी। तो रेडी है हमारी खीर।